गाइस ये वीडियो की एंड तर आप fundamental analysis के एक ऐसी simple trick सीख चुके होंगे जिसके बाद आपको पैसे कमाने से कोई नहीं रोग पाएगा तो इसलिए मैं कहता हूँ एक एक second ये वीडियो का कीम्पी होने वाला है तो बिल्कुल skip किये बिना देखिएगा ठीक है हलो गाइस वेल्कम टो बीस डवीडियो फिर साब का स्वागत करता हूँ मेरी चैनल पर आज की हमारी वीडियो हमारी जो stock market series ही उसकी थर्ड वीडियो है पहली वीडियो थी के what is stock market दूसरी वीडियो थी who is the best stock broker अब यह तीसरी वीडियो आज चुके है जिसमें हम बताने वाले है कि what is fundamental analysis and how to do it अब देखो basically fundamental analysis ट्रेडिंग में इतना ज्यादा बड़ा role matter नहीं करता है उसका लेकिन कभी-कभी ऐसा moments आ जाते हैं जैसे कि news हो जाती है या फिर कोई कोटलियों के profit results ऐसे announcements हो जाती है उन fundamentals के कारण stock price में काफी अच्छी अंतबडी moments आ जाती है और यह वीडियो के end तक मैं आपको ऐसे एक simple strategy बताऊंगा जो थोड़ी ऐसे like short term trading के लिए है लेकिन fundamental का यूज करके आप उसको यूज करते हैं तो आप definitely profit कमा सकेंगे तो गाई सबसे पहले प्ले स्टूर पे जाके money control search कर लीजिए because यह एप है जिसमें हम financials और company के वो सब देखने वाले fundamentals इसको open कर लिजिए open करने के बाद आपके कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा होगा अभी में हमको क्या करना है हमको इसमें जाकर सर्च करना है जो भी हमको quarterly set था manual करके देख रहे हैं इसको annual याने के yearly basis पे financial year के basis पे दिखाएगा आपको income statements NPA balance sheet अब कुस दिखाएगा आप चाहें तो quarterly भी देख सकते हैं quarterly में हम हमारी strategy लगाएंगे लेकिन पहले आपको annual दिखा देता हूं annual में आप income statements देख सकते हैं profit में चल रही कंपनी NPA देख सकते हैं NPA भी increased है balance sheet में हम इनकी liabilities and assets देख सकते हैं आप आपको जिनको पता होगा वह liabilities and assets क्या होती है उनको पता होगा on basis of the fundamentals लेकिन हमारी जो strategy है इसमें हम trade करने वाले थे उसके लिए annual काम नहीं आएगा तो हमको इसको करना पड़ेगा convert quarterly में तो annual पे click करके हमको इसको quarterly में convert करना है quarterly में convert करते ही आप देख सकते हैं कि September and June का खाली comparison आएगा वह भी 2021 का याना कि three months का difference आपको दिखाएगा तो आप देख सकते हैं जून के जून में हमारा profit था कितना तुछा नीचे जाके देख कि आप नीचे जाते हैं और देखते हैं जून में हमारा profit था 1794 करोर्स का और September के रिजल्ट में profit है 2940 तो अब इसको compare करके अपन को trade कैसे करना है तो उसके लिए हमको दूसरी website पर जाना पड़ेगा आप Google कीजिए trading view trading view पर आप जाईए उस पर आपको क्लिक करना है जैसी website खुलती है आपको कुछ ऐसा interface दिखने पर आएगा मेरे थोड़ा मेरे ID में settings चेंज कर रही है इसलिए मेरे में dark है अब आपको यहां search करना है kotak जैसे आप कोई भी company ले सकते हैं फिलाल में kotak का example दे रहा हूँ दूसरा example भी दूँगा आप launch chart पर क्लिक कीजे अब जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे में थोड़ा already set है इसलिए ऐसा आ रहा है डारक है आपके में light आएगा आप उस जाके candlestick में convert कर लीजे वो easy है आपको समाझ में आ जाएगा अब इधर देखते हम कि June और September में कैसे comparison था अब जून में आप देख सकते हैं तो अब इधर हम वैसे जोन बना लेंगे September के उस पर जोन बनाने के लिए आप देख सकते हैं आप आपको मिल जाएगा rectangle आप इधर जाएए September वाले उस पर जोन बना लीजे और तब तक लंबा extend कीजिए जब तक प्राइस उस पर आता नहीं है जोन बना लिए आपने अब हम को उतना वेट नहीं करना है हमको वेट करना है कि कब company वापस उस रेट पर आती है sorry add आ गई company वापस कब उस रेट पर आती है जब September पर वुआ करती थी और without any bad news तो अभी तक कोई खराब न्यूस नहीं है कोटक में यहां पर आती है हमको green candle का वेट करना है एक green candle बन गई दे से आप देख सकते हैं तो कुछ महिनों से 2021 से यह जो लो दिख रहा है candle का उसके नीचे company नहीं गई है यहारे 1620 के नीचे तो हम 1620 का stop loss लगा देंगे और target आप ले सकते हैं जो already high बना चुकी यह company उधर का आप target ले सकते हैं तो वह अमारे लिए best रहेगा but in case in case क्या होता है कि आपको बस खली एक important चीज में आपको बता देता हूं कि आपको वेट नहीं करना है कि अजब तक आउगा targeted चीज़ना हो क्योंकि हो सकते है December December में जो दूसरा quarter result आने वाला है वो खराब आज है तो आप loss कर जाएंगे तो अभी देख सकते हैं कुछी दिन बचे हैं जैसे क कि अल्मुस्ट एक महीना बचा है एक महीने के अंदर अंदर हो अगर आप non risk taker हो तो जितना profit होता है वो लेके निकल जाओ और अगर थोड़ा बहुत risk ले सकते हैं manage कर सकते हैं तो December के profit का wait कीज़े अगर good news आती है तो आप यह target के लिए जा सकते हैं चली दूसरा example लेते है HCL Tech का HCL Tech में हम जाते हैं उसके financials पे financials पे हम जाके देखते हैं उसका quarterly set है net profit कितना है net profit increase हुआ है कुछ करोर्स हुआ है net profit इसका increase आने overall अच्छी बात है company के लिए quarterly basis पे अब इसके chart पी हम search करेंगे HCL Tech को HCL Tech खोल दिया हमने अब जाएंगे वापस जैसा हमने उसमें किया जून के basis पे September को थोड़ा बहुत देख लेंगे compare कर लेंगे अब देख सकते है 980 के आसपास था और अभी चल रहा है September में करीब ये rate पे 1200 के आसपास तो अब हमारा जैसे था September का हम जोन बला लेंगे September को हम जोन बना लेंगे जोन बना लिया हमने September का अब थोड़ा पते से हमको वेट करना है अब प्राइस को उपर जाने दीजिए जितना उपर जाता है प्राइस आपको मेंटर नहीं करता है प्राइस कितना भी उपर चला जाए आपको सिर्वेट करना है कि वह जोन में आके एक अच्छी ग्रीन कें यह ग्रीन केंडल बनती है तो आपको उसमें बाय कर लेना है लॉंग पोजिशन ग्रीन केंडल पर बाय कर लेना है अब आप इस इस केस में स्टॉप लोज कैसे लगाएंगी क्योंकि इसमें तो और जादा लंबा लोज नहीं रह सकते हैं आप यह यह यलो लाइन मैंने बन चला जाता है अब फिर से आ रहा है वापस नीचे चला जाता है तो इसका मतलब यह यह कि यहां पे कोई स्पेशल जोन तो वह जोन के नीचे हमको वह जोन मारे लिए अब सपोर्ट बन चुका है तो यानि हमको शुर यह कर नीचे नहीं जाना चाहिए तो हम आपकर स्टॉ लगा देंगे अब हम target कहा का लगाएंगे target हम चाहे तो जो highest high बना चुका है उसका target लगा सकते हैं और otherwise आप चाहे तो 1 ratio 2 का target भी लगा सकते हैं जैसे आप देख सकते हैं risk reward ratio 2 तो risk reward ratio 2 का भी target लगा सकते हैं यह kotak में तो हमको नहीं दिखा है लेकिन इसमें आपको औरेडी profit होता हुआ देख रहा है कोटक में तो अभी time है क्योंकि अभी ही zone में आया था price इसमें तो आपको औरेडी profit शो करी रहा है आपने 1190 पे खरीद लिया और आपका 1265 रुपे के price पे अभी profit चल रहा है जैसे कि आप live देख सकते हैं ठीक है आप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज आप लाइक कर लिजे शेर कर लिजे और सब्सक्राइब कर लिजे और हो सके तो आपके जो ट्रेडर फ्रेंड्स है या तो जो स्टॉप मार्केट में गुसना चाते हैं आप उनको forward कर दीजिए जितनी जादा मेरी चैनल ग्रोगी उतना ज्यादा मैं आपको कंटेंड देने में मदद करता रहुँ ठीक है तो चलिए मिलते है अगली वीडियो में टेक्निकल लेना जिस ते साथ तेक्निकल लेना जिस काफी ज्यादा ट्रेंडिंग है तो उस बारे में बात करेंगे एं और उसके कुछ सीक्रेट्स रिवील करेंगे अगली वीडियो में ठीक है तो चलिए मिलते है अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाए फ्रॉम अनिकेर बस्वानी एं ब्स्टोंक्स और फाइनस